हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको अपने YouTube channel ARG Education channel पर। दोस्तों इस वीडियो में आज बात करने वाले हैं भाज्यता की जांच कैसे करते हैं, यानी टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी, यानी कि कौन सी संख्या किस संख्या से भी पूर्ण रूप से विभाजित होगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं लोग दो से पूर्णतः विभाज्य संख्या, यानी दो से कौन कौन से पूर्ण, दो से पूर्णतः विभाज्य संख्या, यानी कौन कौन सी संख्या दो से पूर्णतः विभाज्य होगी। अगर किसी संख्या का अंतिम अंक कोई सम संख्या हो, अंतिम अंक क्या हो, कोई सम संख्या हो अथवा शून्य हो, तो वह संख्या दो से अवश्य ही विभाजित होगी। क्या होगी? अवश्य विभाजित होगी। जैसे कि यहाँ पे जो है 150 जो है, इसके अंत की जो अंत जो अंतिम जो अंक है वह क्या है, शून्य है। शून्य है तो इसमें कह रहा है कि शून्य हो तो वह संख्या क्या होगी, दो से पूर्ण रूप से विभाजित होगी। तो यह 150 क्या होगी, दो से पूर्ण रूप से विभाजित होगी। अब देखिए दोस्तों 224, 224 इसमें इसका अंतिम अंक क्या है, फोर है। फोर क्या है, एक सम संख्या है। तो सम संख्या, इसमें सम संख्या हो, अंतिम अंक सम संख्या हो तो दो से पूर्ण रूप से विभाजित होगी, तो यह संख्या भी दो से विभाजित होगी। तो चलिए देख, दो, देखिए दोस्तों आगे देखिए 1746, इसके अंतिम अंक क्या है दोस्तों, सिक्स है, और सिक्स एक सम संख्या है, सम संख्या दो से विभाजित होती है तो यह संख्या भी दो से विभाजित हो जाएगी। अब देखिए दोस्तों nine hundred forty six, forty six में सबसे अंतिम अंक, अंक क्या है, सिक्स है। सिक्स क्या है, सम संख्या है, सम संख्या है तो अतः यह भी दो से विभाजित होगी। तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि यह कैसे दो से विभाजित होगी। तो चलिए एक रफ लेता हूँ। देखिए क्या थी दोस्तों, देखिए सबसे पहला क्या था, देखिए दोस्तों 150, 150, तो 150 देखिए दोस्तों दो से भाग करना है। देखिए सेवन टू जा फोर्टी हो गया दोस्तों वन, और टू फाइव जा, टू फाइव जा टेन दोस्तों। यह देखिए दो वन हंड्रेड फिफ्टीन यह दो से विभाजित हो गया, पूर्ण रूप से विभाजित हो गया, इसका शेषफल शून्य आया है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों अब सेकेंड लेते हैं लो 224। तो देखिए दोस्तों सेकेंड 224 दोस्तों, टू वन जा टू दोस्तों ये कट जाएगा, फिर ये उतरेगा टू, टू वन जा टू। अब देखिए दोस्तों फिर ये उतर जाएगा फोर, तो टू टू जा फोर। देखिए दोस्तों ये भी दो से पूर्ण रूप से विभाजित हो गया। ऐसे आप किसी भी संख्या को देख सकते हैं कि क्या यह दो से विभाजित होगी, ऐसे आप जांच कर सकते हैं। एक बार और मैं ये आपको रिपीट करवा देता हूँ। देखिए दोस्तों सम संख्या किसे कहते हैं? यानी दो से पूर्ण रूप पूर्णतः विभाजित संख्या, दो से पूर्णतः विभाजित संख्या कौन सी, कौन किसी होगी? अगर किसी संख्या का अंतिम अंक कोई क्या हो, सम संख्या हो, सम संख्या यानी जो दो से पूर्ण रूप से विभाजित हो अथवा क्या हो, अथवा शून्य हो, तो वह संख्या दो से क्या होगी, अवश्य ही विभाजित होगी। जैसे कि मैंने इसमें देखा कि इसका अंतिम अंक क्या है, शून्य है, तो यह दो से विभाजित होगी। ऐसे आप जांच कर सकते हैं। इसका अंतिम अंक क्या है, सम संख्या है, अंतिम अंक फोर है, सम जो कि एक सम संख्या है, सम संख्या ये भी दो से पूर्ण रूप से विभाजित होगी। इसका अंतिम अंक क्या है दोस्तों, सम संख्या है, तो ये भी दो से पूर्ण रूप से विभाजित होगी। इसका अंतिम अंक क्या है दोस्तों, सम संख्या, ये भी दो से पूर्ण रूप से विभाजित होगी। आप ऐसे जाँच कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब थ्री से देखते हैं लोग, थ्री से पूर्णतः विभाज्य संख्या है। तो देखिए दोस्तों, अगर किसी संख्या में प्रयुक्त अंकों का योग तीन से विभाजित हो, किसके अंकों का योग, यानी कि जो सेवन और टू और सिक्स है, इन तीनों को जब जोड़ा जाएगा, seven plus two plus six जोड़ेंगे तो इसका जो योग आएगा वह अगर तीन से विभाजित होता है तो यह ये जो संख्या है ये भी तीन से विभाजित होगी। देखिए यही कह रहा है, देखिए दोस्तों ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, अगर किसी संख्या में प्रयुक्त अंकों का योग क्या हो, योग अंकों का योग तीन से विभाजित हो, क्या हो, तीन से विभाजित हो, तो वह संख्या भी कितनी तीन से पूर्णतः विभाजित होगी। जैसे कि सात सौ छब्बीस, सात सौ छब्बीस में प्लस कीजिए, seven plus two plus six is equal to क्या होगा, क्या होगा दोस्तों, फिफ्टीन होगा। फिफ्टीन क्या तीन से विभाजित होता है? जी हाँ दोस्तों फिफ्टीन। अगर आपको ये भी, आपको फिफ्टीन भी नहीं पता है कि तीन से विभाजित होता है या फिर नहीं, आपको फिर से प्लस कर देना है, वन प्लस फाइव कर देना है, सिक्स, सिक्स क्या तीन से विभाजित होता है? हाँ दोस्तों सिक्स तीन से विभाजित होता है, तो यह संख्या भी तीन से क्या होगी, विभाजित होगी। ये आपको ध्यान देना है, ठीक है दोस्तों। तो अब आगे देखिए, सबसे पहले इरेज कर ले लो। देखिए दोस्तों अब आगे देखिए क्या है, one hundred seventy, one hundred seven था, सॉरी दोस्तों one thousand seven hundred thirty one है, इस ये क्या है, यह तीन से विभाजित होगी। तो चलिए दोस्तों इसकी जांच करते हैं। तो देखिए वन प्लस हमें क्या करना है, इन चारों को क्या करना है, प्लस करना है, one plus seven plus three plus one, ठीक है दोस्तों यही हमें प्लस करना है। तो प्लस कीजिए, वन और सेवन एट, और एट और थ्री इलेवन और वन ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या तीन से विभाजित होती है? अगर आपको नहीं पता है तो फिर से एक बार कर लीजिए, वन प्लस टू क्या हो जाएगा, थ्री, क्या थ्री तीन से विभाजित होगी? हाँ दोस्तों थ्री तीन से विभाजित होगी, तो यह संख्या भी तीन से क्या होगी, विभाजित होगी। तो चलिए एक और मैं आपको लेता हूँ और समझाने का।
तो चलिए तो चलिए दोस्तों एक और संख्या लेकर विभाजित करते हैं। तो मान लीजिए वह संख्या है वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। तो चलिए दोस्तों इसको जांच कीजिए। तो देखिए आपको लिखना नहीं है, यहीं से जांच करना है। वन और टू थ्री और थ्री और सिक्स नाइन, थ्री और सिक्स नाइन हो जाएगा। क्या नाइन नाइन थ्री से विभाजित होता है? हाँ दोस्तों नाइन थ्री से विभाजित होता है, तो यह संख्या भी थ्री से क्या होगी, विभाजित होगी। अब एक और संख्या मान लीजिए लेता हूँ वन थ्री एट, अपने मन से लिया। अब देखिए प्लस कीजिए इसको दोस्तों, वन और थ्री, वन और थ्री फोर और फोर एट ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या थ्री से विभाजित होगी? अगर आप नहीं जानते हैं तो एक बार और प्लस कीजिए, टू और वन थ्री, थ्री क्या थ्री से विभाजित होगी? हाँ दोस्तों, तो यह संख्या भी क्या होगी, थ्री से विभाजित होगी, ये आपको ध्यान देना है। तो चलिए एक और संख्या में ले लेता हूँ, मान लीजिए वन फोर नाइन ही है, मान लीजिए ये वन फोर नाइन यानी वन हंड्रेड फोर्टी नाइन है, इसको प्लस कीजिए दोस्तों, वन फोर फाइव और फाइव नाइन फोर्टी, फोर्टी क्या फोर्टी नहीं जानते हैं तो आप एक बार और प्लस कीजिए, फोर और वन फाइव, फाइव क्या थ्री से विभाजित होगी? नहीं होगी। तो दोस्तों यह संख्या भी थ्री से विभाजित नहीं होगी। ऐसे आप उम्मीद करता हूँ कि आप समझ गए होंगे लोग। तो चलिए अब फोर की भाज्यता जांच करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो फोर की चलिए देखिए, अब थ्री की जान गए लोग, फोर की जान। देखिए अगर किसी संख्या के अंतिम दो अंक चार से विभाजित हो, अंतिम अंतिम के दो अंक, मान लीजिए वन फोर सिक्स फोर है, इसके दो अंक क्या हो, चार से विभाजित हो, हो या किसी संख्या के, देखिए या किसी संख्या के, अरे दोस्तों रुक जाइए, या किसी संख्या के अंत में दो शून्य हो तो वह संख्या क्या होगी, चार से विभाजित होगी। देखिए कह रहा है कि अगर किसी संख्या के अंत में, संख्या के अंत के दो अंक क्या हो, दो अंक चार से विभाजित हो या फिर अंत में दो शून्य हो तो वह संख्या भी क्या होगी, चार से विभाजित होगी। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, कह रहा है कि अगर किसी संख्या के अंत के दो अंक क्या हो, चार से विभाजित हो या फिर दो शून्य हो तो वह संख्या क्या होगी, चार से विभाजित होगी। ठीक है दोस्तों, ये आपको ध्यान देना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसमें देखा कि अंत के दो अंक छब्बीस है, छब्बीस क्या दो से चार से विभाजित होगी? नहीं दोस्तों, छब्बीस चार से विभाजित नहीं होगी, तो ये संख्या भी चार से विभाजित नहीं होगी। अब देखिए फोर्टी एट क्या चार से विभाजित होगी? हाँ दोस्तों, फोर्टी एट चार से विभाजित होगी, तो यह संख्या भी चार से क्या होगी, विभाजित होगी। अब देखिए सेवन दो जीरो है अंत में, तो यह संख्या भी दो चार से विभाजित होगी। इसमें भी दो जीरो है तो यह संख्या भी क्या होगी, विभाजित होगी। इसमें फोर्टी है, क्या फोर्टी चार से विभाजित होगी? हाँ दोस्तों, ये भी चार से विभाजित होगी, तो यह संख्या भी चार से क्या होगी, विभाजित होगी। अब देखिए इसमें सिक्सटीन है, सिक्सटीन क्या चार से विभाजित होगी? हाँ दोस्तों, सिक्सटीन चार से विभाजित हो जाएगी पूर्ण रूप से, तो यह संख्या भी चार से विभाजित हो जाएगी। अब देखिए ट्वेंटी है, ट्वेंटी क्या चार से विभाजित होगी? हाँ दोस्तों, तो ये संख्या भी चार से विभाजित हो जाएगी। एक बार और मैं रिवीजन करवा देता हूँ। अगर किसी संख्या के अंत के दो अंक चार से विभाजित हो या फिर दो शून्य हो अंत के दो अंक चार से विभाजित हो या फिर दो शून्य हो तो वह संख्या चार से विभाजित होगी, ये आपको ध्यान में रखना है। तो अब चलिए पाँच से पूर्णतः विभाज्य संख्या है। तो देखिए किसी संख्या का अंतिम अंक शून्य और पाँच हो तो वह संख्या पर क्या होगी, पाँच से विभाजित होगी। अगर किसी संख्या के अंत का अंतिम अंक क्या हो, शून्य हो और पाँच हो तो वह संख्या पाँच से क्या होगी, पूर्ण रूप से विभाजित होगी। तो चलिए देखते हैं लोग, जांच करते हैं लोग। देखिए इसका अंतिम अंक क्या है, पाँच है, इसका अंतिम अंक क्या है तो ये भी पाँच से विभाजित होगी, पाँच है तो पाँच से विभाजित होगी। इसका मैंने अंतिम अंक देखा नौ है, जीरो है तो दोस्तों ये भी जीरो फाइव से विभाजित होगी। अब देखिए ये फाइव है तो ये भी फाइव से विभाजित होगी, ये भी फाइव है तो ये भी फाइव से विभाजित होगी, ये जीरो है ये भी फाइव से विभाजित होगी, इत्यादि हो सकता है। ठीक है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है। क्या कर रहा है, किसी संख्या का अंतिम अंक शून्य हो और पाँच हो तो वह संख्या पाँच से पूर्ण रूप से विभाजित होगी, ये आपको ध्यान देना है। अब देखिए सिक्स से, देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों सिक्स से, सिक्स से पूर्णतः विभाज्य संख्या है, जो संख्या दो और तीन दोनों से विभाजित हो, क्या हो, दो और तीन दोनों से विभाजित हो, वही संख्या सिक्स से विभाजित होगी। क्या होगी, वही संख्या भी सिक्स से विभाजित होगी। जो संख्या दो और तीन दोनों से विभाजित होगा वही संख्या, वही संख्या किससे, सिक्स से भी विभाजित होगा। तो हम जांच करते हैं क्या यह दो से विभाजित होगा। तो देखिए दोस्तों इसके लास्ट में क्या है, सम संख्या, सम संख्या तो यह दो से विभाजित हो जाएगी दोस्तों। अब देखिए तीन से, देखिए सेवन टू नाइन और nine three twelve, nine three twelve और वन थर्टीन और टू फिफ्टीन, फिफ्टीन यह क्या होगी, फिफ्टीन थ्री से विभाजित होगी तो यह संख्या भी क्या हो जाएगा, सिक्स से विभाजित हो जाएगा। मैंने इसमें देखा शून्य, शून्य, शून्य दो से विभाजित होगा, इसके लास्ट में शून्य है तो यह दो से विभाजित होगा। और देखिए तीन से देखिए वन और जीरो, जीरो वन और जीरो वन और टू थ्री और प्लस जीरो तो जी थ्री होगा, तो थ्री ये भी थ्री से सिक्स से भी विभाजित हो जाएगा क्योंकि वो टू और थ्री दोनों से यह विभाज्य हो रहा है तो यह संख्या सिक्स से विभाज्य अवश्य होगा। ठीक है दोस्तों, देखिए सात की कोई फार्मूला नहीं है, इसे समझना है। तो देखिए मान लीजिए वह संख्या, मान लीजिए मैं कोई संख्या ले लेता हूँ समझाने के लिए आपको, फाइव सेवन सिक्स एट ले लिया, फाइव सेवन सिक्स एट ले लिया। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, इस पर ध्यान दीजिएगा, ये जो लास्ट वाला अंक है इसको दो से मल्टीप्लाई करना है, किसे दो से मल्टीप्लाई करना है तो टू मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा एट। ठीक है दोस्तों, और ये जो है यहाँ पर इसमें माइनस कर देना है, five hundred seventy six minus two multiply eight. ठीक है दोस्तों, ऐसे आपको कर देना है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, फाइव सेवेंटी सिक्स में से इसको एट और टू जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, सिक्सटीन आ जाएगा। अब इसमें जब माइनस करेंगे तो फाइव सिक्सटीन आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये आ जाएगा। अब देखिए, और फिर से आपको वही स्टेप करना है, ये दो से मल्टीप्लाई करना है, टू मल्टीप्लाई जीरो। ठीक है दोस्तों, अब देखिए टू मल्टीप्लाई जीरो और इसमें आपको क्या कर देना है, फिफ्टी सिक्स माइनस कर देना है। तो fifty six minus zero equal to क्या हो जाएगा दोस्तों, फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। क्या फिफ्टी सिक्स सेवन से विभाजित होता है? हाँ दोस्तों, फिफ्टी सिक्स सेवन से विभाजित होता है, तो यह संख्या भी क्या हो जाएगा, सेवन से विभाजित हो गया। अगर आप ये फिर से एक बार और तोड़ना चाहते हैं तो मान लीजिए फिफ्टी सिक्स तोड़ना चाहते हैं तो इसमें दो से मल्टीप्लाई कीजिए, सिक्स मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा टू, और इसमें माइनस फाइव कर देना है, तो सिक्स टू या ट्वेल्व में से फाइव गया सेवन दोस्तों, यह संख्या सात जो है सात से विभाजित होगी, तो यह संख्या भी सात से विभाजित होगी। एक और संख्या मैं लेता हूँ दोस्तों, तो रुक जाइए, सबसे पहले इरेज कर ले लो। मान लीजिए वह संख्या है फाइव हंड्रेड सिक्सटी, आपको सबसे पहले क्या करना है, इसको दो से मल्टीप्लाई करना है, तो टू मल्टीप्लाई जीरो और माइनस क्या कर देना है, फिफ्टी सिक्स कर देना है। आगे fifty six minus two multiply zero हो जाएगा। अब देखिए फिफ्टी सिक्स माइनस जब जीरो करेंगे तो क्या हो जाएगा, फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। क्या फिफ्टी सिक्स सेवन के पारा में आता है? हाँ दोस्तों, फिफ्टी सिक्स सेवन के पारा में आता है, तो यह सेवन से, ये भी संख्या सेवन से अवश्य विभाजित होगी। अब देखिए फिफ्टी सिक्स को अगर आपको फिर से तोड़ना है तो आपको क्या करना है, five minus two multiply six करना है। ठीक है दोस्तों, जब फाइव में से ट्वेल्व माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस सेवन आ जाएगा दोस्तों। तो क्या यह विभाजित होगी? हाँ दोस्तों, माइनस सेवन सात से विभाजित होगी, तो यह संख्या क्या होगी, सात से विभाजित होगी, अवश्य होगी। अगर आपको किसी भी संख्या पर जांच कर सकते हैं, मान लीजिए कोई मैं अपने मन से कोई संख्या लेता हूँ, मान लीजिए मैं वह संख्या है फाइव सिक्स फोर, ये संख्या है, इसको मुझे जांच करना है, तो क्या करना है, सबसे पहले फिफ्टी सिक्स इसको लिख देना है और इसमें माइनस कर देना है, इसको जो है टू से मल्टीप्लाई कर देना है। ठीक है दोस्तों, ऐसे ठीक। अब आपको क्या करना है दोस्तों, देखिए अब माइनस कीजिए, fifty six minus four two जा एट, क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, जब फिफ्टी सिक्स में से आठ गए आएंगे तो फोर्टी एट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए फोर्टी एट क्या क्या सेवन से विभाजित होती है, नहीं होती है। तो देखिए दोस्तों एक बार और मैं जांच कर करवा देता हूँ आपको। फोर्टी एट में आपको four minus two multiply eight करना है। ठीक है दोस्तों, जब फोर माइनस सिक्सटीन करेंगे तो क्या आ जाएगा, ट्वेल्व। ट्वेल्व क्या सेवन से विभाजित होता है, नहीं होता है दोस्तों, इसलिए यह संख्या क्या होगी, इसलिए यह जो संख्या है, ये जो संख्या है यह सात से विभाजित नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है। जो सूत्र बताया है इसका मैंने लिखा नहीं हूँ, लेकिन यह केवल आपको समझना है। ठीक है दोस्तों, ये आपको समझने पर डिपेंड करता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं लोग, एट से देखते हैं लोग। तो चलिए दोस्तों एट से देखिए, ध्यान दीजिएगा लो दोस्तों, अगर किसी संख्या, देखिए आठ से पूर्णतः विभाज्य संख्या, अगर किसी संख्या का अंतिम तीन अंक, अंतिम तीन अंक शून्य हो, अंतिम अगर किसी संख्या का अंतिम तीन अंक क्या हो, six four three zero zero ये हो, तो ये संख्या क्या होगी, आठ से अवश्य विभाजित होगी। या फिर तीन अंक, अंतिम के तीन अंक आठ से विभाजित हो तो वह संख्या क्या होगी, आठ से विभाजित होगी। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, मैं क्या कह रहा हूँ, अगर किसी संख्या के अंतिम के तीन अंक क्या हो, अंतिम के तीन अंक आठ, तीन अंक शून्य हो या फिर अंतिम के तीन अंक आठ से विभाजित हो तो वह संख्या क्या होगी, आठ से विभाजित होगी। मान लीजिए सिक्स फोर और ये ट्रिपल जीरो है तो यह संख्या आठ से अवश्य विभाजित हो। क्यों? क्योंकि इसके अंतिम के जो तीन अंक है तीन शून्य है, अंतिम में तीन शून्य है तो इसलिए यह संख्या आठ से क्या होगी, विभाजित होगी। अब देखिए, अब इसकी जांच करते हैं, इसकी तीन, ये जो तीन है इसको जब आप जब आप भाग देंगे तो यह क्या होगी, आठ से भाग लग जाएगी, तो इसलिए यह संख्या भी आठ से भाग लग जाएगी, ये भी भाग लग जाएगी। अंतिम तीन अंक माइनस कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, ये भी संख्या भाग लग जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये दोनों भाग लग जाएगी। क्या कर रहा है, एक बार और मैं रिवीजन करवा देता हूँ, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। अगर अगर किसी संख्या का अंतिम तीन अंक क्या हो, तीन अंक शून्य हो, अंत में तीन अंक शून्य हो या फिर अंत के तीन अंक आठ से विभाजित हो तो वह संख्या भी आठ से विभाजित होगी। ये देखिए जीरो फोर्टी क्या होगी, आठ से, इसके तीन अंक जीरो फोर्टी, इसके अंत में जीरो फोर्टी है तो यह जीरो फोर्टी क्या होगी, आठ से विभाजित होगी, यह संख्या भी आठ से विभाजित हो जाएगी। इसमें जो है एट फोर्टी एट जो है यह भी आठ से विभाजित हो जाएगी, ये तीनों तीन अंक आठ से विभाजित हो जाएगी तो ये six six thousand eight hundred forty eight भी आठ से विभाजित हो जाएगी। ये आपको ध्यान देना है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आगे देखिएगा दोस्तों, आगे देखिए नौ से पूर्णतः विभाज्य विभाज्य संख्याएं। अगर किसी संख्या के सभी अंकों का योग क्या हो, अगर किसी संख्या के सभी अंकों का योग क्या हो, नौ से विभाज्य हो, ये भी थ्री थ्री वाली ही स्टेप पे डिपेंड करता है दोस्तों। अगर थ्री में क्या था, अगर किसी संख्या का योग तीन से विभाजित होता है तो वह संख्या भी तीन से विभाजित होगी। ठीक वैसा ही ये भी है, अगर किसी संख्या का सभी अंकों का योग क्या हो, नौ से विभाजित हो तो वह संख्या भी क्या होगी, नौ से विभाजित होगी, अवश्य होगी। जैसे कि मान लीजिए, चलिए दोस्तों रुक जाइए, सबसे पहले इरेज कर लें लो। जैसे कि मान लीजिए four five in four hundred fifty nine, four hundred fifty nine क्या यह नौ से विभाजित होगी, तो हमें क्या करना है, इसमें अगर क्या कर रहे हैं, सभी अंकों का योग क्या हो, नौ से विभाजित हो तो वह संख्या भी नौ से विभाजित। तो सबसे पहले हमें जोड़ना है तो फोर फाइव नाइन और नाइन नाइन एटीन, एटीन क्या, एटीन क्या नौ से विभाजित होती है? जी हाँ दोस्तों, एटीन नौ से विभाजित होती है। अगर चाहें तो आप चाहें तो एटीन को भी प्लस कर सकते हैं, एट और वन नाइन, नाइन क्या और नाइन से विभाजित होगी? हाँ दोस्तों अवश्य नाइन से विभाजित होगी। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं लोग, नेक्स्ट क्या है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, रुक जाइए दोस्तों एक क्रॉफ ले लेता हूँ। चलिए नेक्स्ट देखिए दोस्तों, थ्री टू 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 यानी three thousand two hundred twenty two है। इसमें हमें क्या करना है, नाइन को इन चारों संख्याओं का योग अगर नौ से विभाजित होता है तो वह संख्या भी नौ से विभाजित होगी। तो देखिए थ्री और टू फाइव और फाइव और टू सेवन और सेवन टू नाइन, नाइन क्या नाइन से विभाजित होगी? जी हाँ दोस्तों, नाइन नाइन से विभाजित होगी, तो यह संख्या भी क्या होगी? नाइन से अवश्य विभाजित होगी। आप घर पे करके देख लीजिएगा, three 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 thousand two hundred twenty two यह नाइन से विभाजित हो जाएगी। अब देखिए नेक्स्ट मैं लेता हूँ three two four three six, ये मान लीजिए मैंने लिया three two four three six, इसको मुझे प्लस करना है। थ्री और टू फाइव, थ्री और टू दोस्तों फाइव, फाइव और फोर नाइन, नाइन और थ्री ट्वेल्व और ट्वेल्व और सिक्स एटीन, एटीन हो गया। अब अगर आपको नहीं याद है कि नाइन एटीन से विभाज्य होता है तो फिर से प्लस कीजिए, एट और नाइन, वन और एट नाइन, नाइन नाइन से विभाजित होगी तो यह संख्या भी नाइन से विभाजित होगी। ठीक है दोस्तों, एटीन भी नाइन से विभाजित होगी और ये भी संख्या नाइन से विभाजित होगी, ये आपको ध्यान देना है। मान लीजिए मैं अपने मन से ले रहा ले रहा हूँ four six three six nine, ये ले लिया। आपको क्या करना है, इनको योग करना है, सिक्स और फोर टेन और टेन और थ्री, टेन और थ्री थर्टी, थर्टी और सिक्स नाइनटीन, नाइनटीन और नाइन, नाइनटीन और नाइन ट्वेंटी एट, क्या हो जाएगा दोस्तों ट्वेंटी एट, ध्यान देना है। ठीक है, ट्वेंटी एट क्या नाइन से विभाजित होता है? देखिए फिर से प्लस कीजिए, एट और टू टेन, क्या टेन विभाजित होगा? नहीं होगा, तो यह संख्या भी क्या होगा, यह देखिए दोस्तों ये संख्या भी क्या होगा, नाइन से विभाजित नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, एक और मान लीजिए मैं संख्या ले रहा हूँ four three two three two, ये मान लीजिए मैंने लिया। चलिए फोर और थ्री सेवन, सेवन और टू नाइन, नाइन और थ्री, नाइन और थ्री दोस्तों ट्वेल्व, ट्वेल्व और ये फिफ्टी, फिफ्टी हो गया। ठीक है दोस्तों, फाइव और वन सिक्स, सिक्स नाइन से विभाजित नहीं होगा तो ये संख्या भी नाइन से विभाजित नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं, एक और ले लेता हूँ, मान लीजिए फोर थ्री टू सिक्स, नहीं दोस्तों सॉरी दोस्तों फाइव थ्री टू सिक्स ले लिया। अब देखिए इसको हमें क्या करना है, योग जोड़ प्लस करना है, फाइव और थ्री एट, एट और टू टेन और टेन और सिक्स सिक्सटीन, सिक्सटीन क्या नाइन से विभाजित होगी? नहीं होगी दोस्तों, इसलिए यह संख्या भी नाइन से विभाजित नहीं होगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। आगे देखिए दोस्तों, दस से पूर्णतः विभाज्य संख्या है। अगर किसी संख्या के अंतिम अंक शून्य हो, अंतिम अंक क्या हो, शून्य हो, तो वह संख्या टेन से अवश्य विभाजित होगी। अगर किसी भी संख्या के अंत का अंक शून्य हो तो वह संख्या क्या होगी, टेन से अवश्य विभाजित होगी। ठीक है दोस्तों, ये आपको ध्यान देना है। जैसे कि इसमें अंतिम अंक क्या है, शून्य है, टेन से अवश्य विभाजित होगी। इसका अंतिम अंक क्या है, शून्य, ये भी अवश्य विभाजित होगी। इसका अंतिम अंक क्या है, शून्य, ये भी अवश्य विभाजित होगी। इसका अंक क्या है, शून्य, ये भी अवश्य टेन से विभाजित होगी। ध्यान देना है। एक बार और मैं आपको रिपीट करा देता हूँ, अगर किसी संख्या का अंतिम अंक क्या हो, अंतिम अंक शून्य हो दोस्तों, शून्य हो, तो वह संख्या टेन से अवश्य विभाजित होगी। अगर किसी संख्या का अंतिम अंक शून्य हो तो वह टेन से अवश्य विभाजित होगी, आपको ध्यान देना है। तो चलिए दोस्तों अब इलेवन को देखते हैं लोग। इलेवन भी समझने वाला है दोस्तों इसकी। तो देखिए इलेवन मान लीजिए, one two three four five six मान लीजिए मैंने लिखा। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें ध्यान देना है दोस्तों। आपको क्या करना है, मान लीजिए फर्स्ट को प्लस करना है ये, और एक गैप कर कर एक छोड़ छोड़ कर फिर प्लस ये करेंगे, फिर प्लस ये करेंगे। अब इसके आगे जो भी संख्या हो तो इसको छोड़कर ये कर सकते हैं, फिर इस एक और संख्या को छोड़कर ये ऐसे कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। जितना भी संख्या हो आप कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन एक क्या हो बीच में गैप होना चाहिए, एक क्या होना चाहिए बीच में गैप होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो देखिए, तो मैंने क्या, मैं क्या कहा, फर्स्ट प्लस करना है और फिर से थर्ड प्लस करना है और फिर से फाइव प्लस करना है, ऐसे प्लस करना है। तो प्लस कीजिए, one plus three plus five क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा दोस्तों, नाइन हो जाएगा, ठीक। One plus one plus three, three plus four और four plus five nine, nine हो जाएगा। अब देखिए फिर अब जो बचा उस संख्या को प्लस करना है, फिर सेकेंड को एक गैप करके फिर इसको एक गैप करके क्या two plus four plus six करना है। क्या हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा दोस्तों, टू और फोर एट और एट और सिक्स फोर्टी। अब इन दोनों को अगर माइनस करते हैं, माइनस करते हैं तो अगर इन दोनों को माइनस करते हैं तो अगर हमें शून्य प्राप्त होता है या फिर ग्यारह से वह संख्या विभाजित होता है तो वह संख्या क्या होगी, ग्यारह से अवश्य विभाजित होगी, ठीक है दोस्तों। तो चलिए ये नहीं होगी, जब नाइन में से फोर्टीन करेंगे तो यह ग्यारह से भी यह संख्या ग्यारह से विभाजित नहीं होगी। तो चलिए मैं परफेक्ट एक परफेक्ट लेकर आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। जैसे कि ले लीजिए ये है one seven nine two one two, ठीक है दोस्तों, ये है, ठीक है दोस्तों। देखिए ध्यान दीजिएगा क्या करना है हमें दोस्तों, इसमें छः अंक है, फर्स्ट को प्लस करके फिर एक गैप करके इसमें प्लस करना है, ठीक, फिर एक गैप करके इसमें प्लस करना है, फिर आगे भी संख्या हो तो उसको भी इसे छोड़ के आगे वाले संख्या से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, प्लस करना है, ठीक है दोस्तों। तो अब देखिए अब हमें क्या करना है, प्लस करना है तो वन प्लस से वन प्लस सॉरी दोस्तों नाइन प्लस वन हो जाएगा, ठीक। अब अब देखिए दोस्तों, अब जो बचा संख्या वन में इसमें और एक गैप करके इसमें और इसमें मल्टी प्लस करना है दोस्तों। अब क्या हो जाएगा, seven plus two plus two, ठीक है दोस्तों, प्लस कीजिए दोस्तों, वन और नाइन टेन और एक इलेवन और सेवन टू नाइन और नाइन टू इलेवन। जब इलेवन माइनस इलेवन करेंगे तो क्या प्राप्त होगा दोस्तों, जीरो प्राप्त होगा। तो मैंने क्या कहा दोस्तों, अगर इन जब योग करते हैं, इतना तो आप समझ गए होंगे, जब जोड़ते हैं तो उनमें से जब घटाते हैं तो वह संख्या ग्यारह से विभाजित होती है, नहीं तो शून्य प्राप्त होता है, तो वह संख्या क्या होगी, आठ से विभाजित होगी, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप समझ रहे होंगे। तो चलिए मैं सेकेंड स्टेप लेकर भी आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। तो देखिए दोस्तों सेकेंड स्टेप क्या है दोस्तों, देखिए सेकेंड नंबर क्या है दोस्तों, देखिए सेकेंड नंबर है हमारा, देखिए एक क्रॉप ले लेता हूँ दोस्तों, रुक जाइए समझाने के लिए। देखिए सेकेंड है मेरा वन, सॉरी दोस्तों सेवन Seven eight one five one seven, ये है आपका, ठीक है, ये नंबर है। क्या है दोस्तों, रुक जाइए, इरेज कर लूँ, साफ नहीं है। देखिए seven eight one five one seven, ठीक है दोस्तों, ये आपका नंबर है। तो हमें क्या करना है, देखिए इसको प्लस करना है और इसमें प्लस कर देना है, ठीक, इसको लेकर और इसमें प्लस कर देना है, ठीक दोस्तों। तो प्लस कीजिए, देखिए सेवन और वन एट, एट और वन नाइन, नाइन हो गया दोस्तों। अब देखिए एट और फाइव, एट और फाइव, रुक जाइए कलर चेंज कर दे दोस्तों, एट और फाइव थर्टीन और थर्टीन और seven twenty one, twenty one दोस्तों, ठीक है दोस्तों। सॉरी दोस्तों, ये क्या होगा, ट्वेंटी होगा। जब आप नाइन में से ट्वेंटी माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, इलेवन हो जाएगा। इलेवन क्या होगा, इलेवन जो है ग्यारह से विभाजित होगा, इसलिए यह संख्या क्या होगा, ग्यारह से विभाजित होगा। उम्मीद करता हूँ आप समझ रहे होंगे। तो चलिए एक और मैं संख्या लेता हूँ, मान लीजिए वह संख्या है क्या है दोस्तों, मान लीजिए वह संख्या है, ये मान लीजिए seven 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 seven, ये सिक्स सेवन है, ठीक है। रुक जाइए दोस्तों, इरेज करने साफ नहीं है। देखिए क्या है, सेवन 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 और सेवन और सेवन, ये है, ठीक है दोस्तों, ये है। मुझे इसका जांच करना है, क्या यह ग्यारह से विभाजित होगी। तो चलिए हमें क्या करना है, इसको और इसको प्लस करना है, ठीक, फिर इसको और इसको प्लस करना है। प्लस कीजिए दोस्तों, रुक जाइए दोस्तों, इसको और इसको प्लस करना है, तो कीजिए सेवन सेवन ट्वेंटी वन हो जाएगा और ये भी ट्वेंटी वन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, क्योंकि तीन तीन है तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यह संख्या क्या होगी, इलेवन से अवश्य विभाजित होगी। एक और मान लीजिए मैं संख्या लेता हूँ, आप कह रहे होंगे कि केवल सिक्स पे, सिक्स नंबर पे ले रहे हैं, यानी कि इसका यूनिट क्या है, सिक्स है। तो देखिए मैं ले ले रहा हूँ सिक्सटी, सिक्सटी सिक्स ले लिया मान लीजिए, ये तो आप जानते हैं कि सिक्सटी सिक्स सिक्स से विभाजित होगा, ठीक है दोस्तों, इसे भूल जाइए। अब मान लीजिए क्या है, टू नाइन वन है, क्या करना है, इसको, इसको गैप करके इन दोनों में प्लस करना है, क्या हो जाएगा, नाइन माइनस थ्री हो जाएगा, टू वन थ्री। जब माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। सिक्स क्या इलेवन से विभाजित होगा, नहीं होगा, तो इसलिए संख्या भी इलेवन से विभाजित नहीं होगा। मान लीजिए वो एक और संख्या ले लिया थ्री यूनिट पर वन ट्वेंटी वन, इसको और इसको प्लस करना है, क्या हो जाएगा टू, और ये उतर जाएगा, क्या हो जाएगा माइनस, जब आप टू करेंगे तो क्या हो जाएगा शून्य होगा, तो ये one, one hundred twenty one eleven से विभाजित होगा, ठीक है दोस्तों। एक और मान लीजिए मैं संख्या ले ले रहा हूँ वन हंड्रेड थर्टी वन ही ले लिया, इसको और इसको प्लस करेंगे क्या हो जाएगा टू, और जब माइनस करेंगे थ्री तो क्या आ जाएगा माइनस वन आ जाएगा, तो यह संख्या इलेवन से नहीं विभाजित होगा, ठीक है दोस्तों। तो, तो चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। एक और मान लीजिए मैं संख्या ले लेता हूँ, कितना भी आपको यूनिट हो, कितना भी इकाई हो, मान लीजिए पाँच हो, five four three two one है, यही है। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, इसको और इसको मल्टीप्लाई करना है, फिर इसको मल्टीप्लाई करना है। जो छूट जा रहा है सबसे पहले आपको फर्स्ट यूनिट से करना है। तो चलिए देखिए फाइव और थ्री एट और eight one one nine nine, ठीक है दोस्तों। माइनस करना है फोर और टू, फोर और टू सिक्स, जब माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, तो थ्री इलेवन से विभाजित। अगर शून्य आए या फिर वह संख्या ग्यारह से विभाजित हो तो वह संख्या ग्यारह से विभाजित होगी, नहीं तो यहाँ पे हमारा शून्य आया और नहीं यह संख्या ग्यारह से विभाजित होती है तो यह संख्या भी ग्यारह से विभाजित नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं लोग। देखिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों इस पे भी। देखिए यदि किसी संख्या में तीन छः नौ और बारह आदि तीन के गुणज में समान है, तीन के गुणज में कोई भी संख्या समान संख्या है, जैसे कि सात ही तीन के गुणज में रिपीट है, जैसे कि सात सात हो चार सात सात बार तीन बार आया हो, या फिर सात ही छः बार हो, सात ही छः बार हो, ठीक है, यानी ये तीन के गुणज में है। देखिए तीन दूनी छः, छः है, छः अंक है इसका, तो तीन के गुणज में हो तो वह संख्या देखिए वह संख्या तीन और सैंतीस से अवश्य विभाजित होगी। यह जो संख्या दिख रहा है आपको जै, जै, जैसे में आपको बताया गया है, यह संख्या देखिए थ्री के गुणज में है तो यह संख्या थ्री और थर्टी सेवन से आपका अवश्य विभाजित होगा, ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। क्या मैंने कहा, यदि किसी संख्या में तीन छः नौ या फिर उससे भी तीन तीन के जो भी बारह नौ बारह या फिर पंद्रह बार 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 वही संख्या रिपीट करे यानी पुनरावृत्त करे तो वह संख्या तीन तथा सैंतीस से क्या होगी, अवश्य विभाजित होगा। ये भी संख्या तीन और सैंतीस से विभाजित हो गई, ये भी संख्या तीन और सैंतीस से विभाजित हो गई, ये आपको ध्यान देना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। आगे क्या है दोस्तों, आगे देखिए, अगर कोई संख्या सिक्स ट्वेल्व बार छः के गुणज में आया, वहाँ पे थ्री के गुणज में आया, और अगर यहाँ छः के गुणज में हुई हो तो वह संख्या थ्री, सॉरी दोस्तों यहाँ पे सेवन होगा, फोर की जगह पे क्या होगा, थ्री सेवन इलेवन और थर्टी से क्या होगा, अवश्य विभाजित होगा। अगर कोई संख्या मान लीजिए सिक्स सिक्स ही है, सिक्स के गुणज में रिपीट करके आए, यह ऐसे आए, तो यह संख्या किस किस से विभाजित होगा, ऐसे ही आप अनुमान लगा सकते हैं, सेवन वन इलेवन और थर्टी से अवश्य विभाजित होगा। मान लीजिए वही संख्या है सेवन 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 और सेवन और सेवन, यह क्या हो जाएगा, थ्री सेवन इलेवन और थर्टी से अवश्य विभाजित होगा, ठीक है दोस्तों, ऐसे आप निकाल सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो समझ में आएगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा है लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए धन्यवाद।